रक्षा मंत्रालय ने अब माना है कि चीन भारत के अंदर घुसा है, तो क्या ये माना जाए कि PM MODI झूठ बोल रहे थे? नमस्कार, स्वागत है आपका KABEER NEWS में। मैं हूं प्राची भटनागर। अगर आपको हमारी खबरें पसंद आती हैं तो सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल KABEER NEWS, और आप हमें फेसबुक पर भी देख सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज है KABEER NEWS। भारत और चीन की सेनाओं के बीच एलएसी पर जारी तनाव को खत्म करने के लिए चल रही बातचीत के बीच तीन महीने बीत जाने के बाद आखिरकार रक्षा मंत्रालय ने आधिकारिक तौर पर स्वीकार किया कि चीनी सैनिकों ने भारतीय क्षेत्र पूर्वी लद्दाख में मई के महीने में ही घुसपैठ की थी। इस संबंध में रक्षा मंत्रालय ने अपनी वेबसाइट पर एक दस्तावेज अपलोड किया है, जिसमें कहा गया है कि 17 और 18 को चीन के सैनिकों ने उत्तरी पेगोंग सो, कुंगरांग नाला और गोगरा इलाके में घुसपैठ की। बता दें कि ये दस्तावेज अब वेबसाइट से हटा दिए गए हैं। बीते मंगलवार को रक्षा मंत्रालय की वेबसाइट पर अपलोड किए गए नए दस्तावेज में बताया गया है कि बीजिंग पक्ष ने कुंगरांग नाला हॉट स्प्रिंग्स के उत्तर में पेट्रोलिंग पॉइंट 15 के पास गोगरा पीपी 17A और पेगोंग त्सो के उत्तरी तट के क्षेत्रों में 17-18 मई को सीमा का उल्लंघन किया। दस्तावेज में यह भी कहा गया है कि 5 और 6 मई के बाद सीमा पर चीन की आक्रामकता बढ़ गई है और सीमा पर जारी तनाव काफी लंबा खिंच सकता है, जिसके, जिसके लिए त्वरित कदम उठाने की जरूरत है। रक्षा मंत्रालय का ये बयान प्रधानमंत्री मोदी के उस बयान के विरोधाभास में है जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारी सीमा में ना तो कोई घुसा है, ना कोई घुसा हुआ है और ना ही किसी ने हमारी किसी पोस्ट पर कब्जा किया है। तो क्या अब ये माना जाए कि प्रधानमंत्री ने देश से झूठ बोला था? रक्षा मंत्रालय के इस खुलासे के बाद कांग्रेस नेता राहुल गांधी का वह आरोप सच साबित हो रहा है जिसमें उन्होंने कहा था कि चीन के सीमा पर घुसपैठ के मामले पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झूठ बोल रहे हैं, वे केवल अपनी छवि बचाना चाहते हैं। राहुल गांधी ने एक खबर को ट्वीट करते हुए फिर सवाल किया है कि PM MODI झूठ क्यों बोल रहे हैं। सीमा पर चीन की घुसपैठ के रक्षा मंत्रालय के खुलासे के बाद कांग्रेस ने कहा है कि PM MODI का झूठ बोलना हमारे शहीद सैनिकों को वापस नहीं ला सकता है, ना ही हमारी सीमा में घुसाए चीनी सैनिक लौट जाएंगे। इस झूठ से मोदी की इमेज बच सकती है। भारत चीन विवाद पर ताज़ा अपडेट ये है कि भारत और चीन की सेना के बीच सीमा पर तनाव खत्म करने के लिए कोर कमांडर स्तर की बैठक चल रही है। हाल ही में इस क्रम की पांचवी बैठक हुई है। दोनों देश के सैनिक गलवान घाटी से पीछे हट गए हैं, लेकिन चीन पेगोंग त्सो से फिंगर इलाकों से पीछे हटने के लिए राजी नहीं हो रहा है। चीन ने उल्टा भारत से पेगोंग त्सो से पीछे हटने को कहा है, जिसे भारत ने नकार दिया है। भारत ने एलएसी पर तनाव कम करने के लिए चीन के पीछे हटने और अप्रैल की यथास्थिति कायम करने की शर्त रखी है।
अब चीन भारत से ही पीछे हटने को कह रहा। गोगरा हॉट स्प्रिंग के पेट्रोलिंग पॉइंट 17 और 17 ए से भी अब चीनी सेना पीछे नहीं हट रही और डिसएंगेजमेंट प्रक्रिया का पालन नहीं कर रही है।